Hello my precious friend, welcome back to my channel which is Sanchita quick healthy and tasty. मैं हूं संचिता बेसरा और एक नई रेसिपी लेकर किचन में आ गई हूं। तो आज मैं आप लोगों के लिए बनाने वाली हूं ऑयल फ्री evening snacks. मैं आशा करूंगी आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा। तो फिर चलिए बिल्कुल भी देरी ना करते हुए देख लेते हैं इसको बनाने के लिए हम लोगों को क्या-क्या चाहिए। तो हमने यहाँ पे लिया है रॉ चावल, यानी कि कच्चा चावल हमने ले लिया है, जिसका आप एवरीडे राइस बनाते हैं। नॉर्मल घर का नॉर्मल चावल हमने लिया है। और हमने लिया है पानी, बारीक से कटे हुए हरी मिर्च, नमक और बारीक से कटे हुए प्याज। तो फिर चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम थोड़ा सा, बिल्कुल थोड़ा सा नमक लेंगे और चावल में डाल देंगे। नमक को चावल में डाल देने के बाद नमक की कटोरी को मैं साइड में रख देती हूँ। अब नमक का कोई काम नहीं है। अब इसमें हम थोड़ा-थोड़ा पानी देंगे, यानी कि दो से तीन चम्मच पानी हम इसमें देंगे। मैंने यहाँ पे चावल लिया है डेढ़ कप और नमक तो आपने देखा हाफ चम्मच से भी कम नमक और पानी तीन चम्मच। चावल में नमक और पानी को देने के बाद हाथों से इस तरह से हम मिक्स करते जाएंगे और इसको इस तरह से मिक्स करते करते ड्राई कर लेना है, यानी कि चावल को मसलते हुए ड्राई कर लेना है। और जब तक चावल ड्राई ना हो जाए तब तक हम हाथों से इसको मिक्स करते जाएंगे, मसलते जाएंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं चावल पहले गीला था और अब देखिए आप एकदम पानी अच्छी तरह से सूख के चावल झुरझुरा यानी कि एकदम अच्छी तरह से ड्राई हो गया है। और इस रेसिपी को बनाने के लिए चावल को अच्छी तरह से मसलना और ड्राई कर लेना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो चावल अच्छी तरह से फ्राई नहीं होगा और कुरमुरा नहीं बनेगा। तो फिर चलिए बिल्कुल भी देरी ना करते हुए चलते हैं हम गैस की तरफ। कढ़ाई को अच्छी तरह से गरम कर लेंगे और उसमें हम देंगे ये चावल, यानी कि जिसको हमने ड्राई कर लिया था वो वाला चावल को हम इसमें डाल देंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे कोई भी ऑयल यूज़ नहीं किया है फ्राई करने के लिए। चावल को डाल देने के बाद करछी से बार-बार चलाते हुए इसको भुनेंगे। इस रेसिपी को अगर हम हिंदी में बोले तो इसका नाम होगा oil free fried raw rice, जिसको बंगाली में बोलते हैं चाल भाजा। West Bengal में ये बहुत फेमस है, लगभग सभी को ये चाल भाजा यानी कि oil free fried raw rice बनाना सभी को आता है। और जिन लोगों को बनाना नहीं आता है वो आज का रेसिपी देखकर सीख लीजिए। और यहाँ पे राइस थोड़ा-थोड़ा चटकना शुरू हो गया है, आप इसका आवाज़ सुन सकते हैं।
इस तरह से चावल के एक एक दाने को करछी को चलाते हुए अच्छी तरह से भून लेना है। इस रेसिपी को देखने के बाद अगर आप चाल भाजा नहीं खाए हैं तो आप घर पे चाल भाजा बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मुझे कमेंट के द्वारा ज़रूर बताइए। और इस तरह की नई नई रेसिपी को देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करते वक्त पास में जो घंटी है यानी कि नोटिफिकेशन बेल, उसको ऑन करके ऑल पे क्लिक कर दे, जिससे कि जब भी मैं कोई नई रेसिपी बनाऊंगी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा और मेरी रेसिपी को सबसे पहले आप देख पाएंगे। चावल को भूनते हुए आठ मिनट हो गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे चावल के दाने अच्छी तरह से भूनकर रेडी है। आठ से दस मिनट के अंदर आपका चाल भाजा एकदम रेडी हो जाएगा। तो अब मैं गैस को बंद करके इसको एक कटोरी में उतार लेती हूँ। कढ़ाई से तुरंत उतारने के बाद आप इसमें हाथ मत दे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है, आपका हाथ जल सकता है। तो इसलिए इसको थोड़ा ठंडा होने दे। ठंडा हो जाने के बाद अब इसमें हम देंगे बारीक से कट कर रखे हुए हरी मिर्च, बारीक से कट कर रखे हुए प्याज। और आपने तो देखा चावल को फ्राई करते वक्त हमने एक बूंद भी ऑयल नहीं दिया था। अब इसमें हम थोड़ा सा सरसों का तेल को देंगे। अगर आप सरसों के तेल नहीं देना चाहते हैं तो मत दीजिए, आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन मैं इस तरह से थोड़ा सा सरसों के तेल दे के अच्छी तरह से मिक्स करके खाती हूँ, इसलिए मैं दे रही हूँ। इन सारे चीज़ों को देने के बाद अच्छी तरह से मिला लेंगे, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और बस हम लोगों का चाल भाजा एकदम खाने के लिए रेडी है। इसको आप चाय के साथ इवनिंग में खाइए या फिर जब बारिश हो तब खाइए। मैं आशा करती हूँ इस चाल भाजा की रेसिपी आप सभी को बहुत अच्छा लगा है और अगर आपको अच्छा लगा है तो अपने friends एंड फैमिली के साथ आप इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। यहाँ पे मैं कॉफ़ी पहले से ही तैयार करके रखी थी। अब इस कॉफ़ी के साथ इस चाल भाजा को मैं सर्व करूँगी। Thank you so much friend मेरी पूरी वीडियो को देखने के लिए और इस तरह की नई नई और अच्छी अच्छी रेसिपी मेरी चैनल में है। आपसे फिर जल्द ही मुलाकात होगी quick healthy and tasty recipe के साथ। तब तक आप मेरी बाकी वीडियो को ज़रूर देखें और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलें। Thank you.